हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। फिर से मैं लेके आया हूं आपके लिए एक नई वीडियो जो है my bike के ही रिलेटेड। इसमें मैं आपसे एक जनरल जो प्रॉब्लम आती है सभी साइकिल्स में जो सस्ते वाले होते हैं, जहाँ स्टार्टिंग रेंज के होते हैं, स्पेशली जैसे my bike हो गया या और साइकिल्स हो गए जो दस हज़ार से नीचे आते हैं, ठीक है, उनमें बेसिकली एक इशू रहता है जब भी आप उसको राइड करते हो, स्पेशली इंडियन रोड्स पे, तो जब आप खड्डों से उसको साइकिल को चलाते हो तो, तो क्या होता है, कुछ दिनों के बाद या कुछ हफ्तों के बाद जो उसका जो हैंडल है, हैंडल में प्ले आ जाती है। जो हैंडल है, अगर आप फ्रंट वाली ब्रेक लगाने के बाद उसको आगे पीछे करोगे तो आपको पता लगेगा उसमें इधर प्ले आ गई है, रॉक एंड रोल कर रहा है आगे पीछे, ठीक है। तो वो सिचुएशन ऐसे क्यों आती है और आप उसको कैसे ठीक कर सकते हो, तो इस वीडियो को आप देखते रहिए और मैं आपको वो चीज़ बताने वाला हूँ। सो बेसिकली दोस्तों होता क्या है, जो ये headset होता है, इसको headset बोलते हैं, ठीक है। ये फ्रेम है और ये हेड ट्यूब है। ये headset होता है, headset आते हैं साइकिल्स में दो टाइप के, जो मेजर है सबसे ज़्यादा आपको मिलेंगे टू टाइप्स ऑफ headset है, ठीक है। एक तो ये वाला my bike वाला, इसको बोलते हैं थ्रेडेड headset, ठीक है। ये थ्रेडेड आता है और फिर एक इससे एडवांस आता है जो इससे महंगे बाइक्स में आपको मिलेगा, वो होता है दोस्तों थ्रेडलेस headset, ठीक है। जो थ्रेडेड headset है उसका एग्जांपल है ये my bike, ठीक है। जो थ्रेडलेस होता है उसका भी मैं आपको दिखाता हूं एग्जांपल। ये है रोड बाइक, ठीक है। ये है थ्रेडलेस headset के साथ, ये वाला थ्रेडलेस होता है। तो बेसिकली दोस्तों इसमें डिफरेंस क्या होता है, जो बेसिकली डिफरेंस होता है लॉकिंग और एडजस्टेबल प्ले होती है, उसको कंट्रोल करने का बेसिकली फर्क होता है। इसमें जो ये आपकी स्टेम है, ठीक है, ये स्टेम है, ये स्टेम सीधा क्विल स्टेम बोलते हैं, ये होती है। इसको भी आप स्टेम बोलते हो, बट इसमें जो आप हैंडल टाइट करते हो तो बोल्ट्स का फर्क है। इसमें मैं आपको गिनाता हूं कितने बोल्ट्स हैं इसमें आपके हैंडल के साथ, ठीक है, कितने बोल्ट हैं। ये फ्रंट को नहीं हम गिनेंगे, ये ऊपर वाले को, ये वाला है ऊपर वाला, इसे आप कंट्रोल करते हो हैंडल को कितना लेफ्ट एंड राइट घुमाना है, ठीक है, टाइट करना है। फर्स्ट ये हो गया और सेकंड ये हो गया। तो आप देख सकते हो दोस्तों, ये पूरा का पूरा जो headset है, ठीक है, ये सिर्फ दो बोल्ट्स पे टिका हुआ है और इतना सारा लोड दो बोल्ट्स पे आएगा। और जब बाइक भी होती है बेसिक तो उसकी क्वालिटी भी बिल्कुल नॉर्मल सी होती है, फिर बहुत ज़्यादा उसको आप हाई फाई चीज़ आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। और जो ये वाला है, इसमें आपको गिनाता हूँ दो, जो स्टेम है, स्टेम है वन टू बोल्ट्स और तीसरा बोल्ट है ये वाला, इससे आप प्ले एडजस्ट करते हो।
ठीक है दोस्तों, तो आप इसमें देख सकते हो इसमें थ्री बोल्ट्स हो गए, ठीक है, थ्री बोल्ट्स आते हैं, उसमें सिर्फ टू हैं, तो उसमें एक एडिड सेफ्टी आती है। और इसकी जो जो इसका टेक्नोलॉजी है, जो इसका तरीका है, वो भी बिल्कुल डिफरेंट है उससे। ये वाले बाइक्स में आप चाहे जितना मर्जी खड्डों वगैरह में भगा लो, चाहे जितना मर्जी रफ हैंडलिंग कर लो, जो एमटीबी है, अच्छी वाली एमटीबी आती है उसमें भी यही आता है। तो ये बहुत जल्दी लूज नहीं होने वाले, काफ़ी टाइम लगता है, अगर थोड़ा बहुत लूज हो भी गए थोड़ा बहुत ही होंगे। और इसको आप ऑन द गो, इस पर पाँच नंबर एलन की लगती है या चार नंबर लगती है, उससे आप आराम से इसको सेट कर सकते हो। जबकि इसके लिए आपको थर्टी टू नंबर या थर्टी नंबर और एक मंकी प्लायर चाहिए होता है। और इस वीडियो में आपको वो प्रॉपर वही बताऊंगा। इसको आप अगर एडजस्ट करना चाहो घर पे ही प्रॉपर आपने प्ले दूर करनी है तो आपने कैसे दूर करनी है, शुरू करते हैं हम। सो दोस्तों, आपको कौन कौन से टूल्स की जरूरत पड़ेगी? दो चीज़ें चाहिए। एक आपको चाहिए थर्टी टू नंबर चाबी चाहिए, ठीक है, और एक आपको चाहिए ये वाली चीज़, इसको बोलते हैं मंकी प्लायर, ठीक है। तो जो ये मंकी प्लायर है इसका आप यूज़ कैसे करोगे, जो इसमें बेसिकली दो चीज़ें होती हैं जिसको आपने प्रॉपरली सेट करना है। एक होती है एडजस्टेबल रेस। जो एडजस्टेबल रेस है वो क्या होता है, वो आपका जो उसकी प्ले है, प्ले को कंट्रोल करती है। प्रॉपर आपने उसकी प्ले सेट करनी है, ठीक है, ताकि उसमें प्ले ऑलमोस्ट ज़ीरो या नेग्लिजिबल रहे। फिर उसके बाद जब वो हो गया सेट, फिर आपने इसी से पकड़ के रखना है मंकी प्लायर से ऐसे खोल के, और फिर ऊपर से जो 32 नंबर है, कई बाइक्स होती है उनमें थर्टी थर्टी होती है, कई बाइक्स पे होती है थर्टी टू होती है, ज़्यादातर में थर्टी टू पाई जाती है। फिर ऊपर से आपने यानी एडजस्टेबल रेस को पकड़ के जो लॉक नट है, लॉक नट को प्रॉपरली टाइट कर देना है। और ये बहुत ज़्यादा दम नहीं लगाना, बेसिकली इसको फर्मली टाइट करना है, क्योंकि जो इसके थ्रेड्स होते हैं ना, जो इसकी स्टीयरिंग रॉड होती है, जो स्टीयरिंग रॉड के ऊपर थ्रेड होते हैं वो काफ़ी पतले होते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा दम लगाओगे तो फिर वो क्या होगा, वो जो थ्रेड्स है वो ख़त्म हो जाएंगे। फिर तो भाई कहीं भी घुमा लो, फिर तो प्ले ही मिलती रहेगी। आप अपने हाथ से टाइट करते रहोगे, सिर्फ एडजस्टेबल रेस को एडजस्ट कर पाओगे, लॉक नट कभी टाइट ही नहीं हो पाएगा। फिर आपको उसमें जहाँ तो थ्रेड्स बनाने पड़ेंगे या आपको जो फोक है, फोक वो नया खरीदना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको आपको बड़े ध्यान से करना है। तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ इसको कैसे करते हैं। तो ये है हमारा headset, ठीक है, ये आपका फ्रेम हो गया, ये आपकी हेड ट्यूब हो गई, हेड ट्यूब, ठीक है, और ये आपका headset हो गया, और ये आपका हो गया, इसको बोलते हैं स्टेम, ठीक है, क्विल स्टेम बोलते हैं इसको। और ये है जो नीचे है, ठीक है, ऊपर कुछ है नहीं, कोई चाबी वगैरह लगाने के लिए, इसको बोलते हैं एडजस्टेबल रेस।
यहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे हम यूज़ करेंगे मंकी प्लायर, ठीक है। मंकी प्लायर से ऐसे एडजस्ट करके ऐसे पकड़ेंगे। पकड़ने के बाद फिर जो ऊपर है ये है लॉक नट, फिर लॉक नट को इससे हम टाइट करेंगे। बेसिकली टेक्निक होती क्या है, जब आपने इसको मान लो इसके अंदर प्ले है, इसको अगर आपने चेक करना है इसके अंदर प्ले है कि नहीं है, आपने क्या करना है, जो फ्रंट वाली ब्रेक है, फ्रंट वाली ब्रेक दबानी है और साइकिल को ऐसे आगे पीछे रॉक करना है, रॉक रॉक एंड रोल। इससे आपको पता लग जाएगा, फील होगा यहाँ पे हैंडल आगे पीछे आगे पीछे हिल रहा है, रॉक एंड रोल कर रहा है। वो रॉक एंड रोल हमको नहीं चाहिए, ठीक है। तो उसको एडजस्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो सिंपल है, 32 नंबर क्या जो रेंच है उसे आप इसको लूज कर दो। ये देखिए हमने इसको लूज कर दिया, थोड़ा सा नज़दीक आ जाओ अगर नहीं दिख रहा है, हाँ अब दिख रहा है दोस्तों। तो इसको हमने लूज कर दिया और ये headset जो एडजस्टेबल रेस है इसको भी हमने ऐसे पकड़ के इसको ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं। जब थोड़ी सी लूज हो जाएगी तो आप हाथ से ही घुमा सकते हो। इससे आपने टाइट नहीं करना है, इससे बाद में देखेंगे। पहले इसको बिल्कुल साथ में जितना आप दम लगा के टाइट कर सको उतना हाथ से टाइट कर लिया। फिर आपने क्या करना है, जो ये मंकी प्लायर है इससे आपको एडजस्टेबल रेस को पकड़ना है, ठीक है, और 32 नंबर रेंज से इसको आपने टाइट करना है। बिल्कुल नॉर्मल सा टाइट कर दो। नॉर्मल सा टाइट करने के बाद आपने फिर से दोबारा से ऐसे हैंडल घुमा के देखना है, हैंडल आराम से घूम रहा है कि नहीं, ठीक है। अगर टाइट है तो इसको लूज करना पड़ेगा, और अगर बिल्कुल सही है, बिल्कुल मज़ेदार मक्खन की तरह घूम रहा है, फिर आप दोबारा ब्रेक को दबाओ, आगे पीछे रॉक करके देखो। अब जो ये वाला मेरा साइकिल है इसको मैंने बहुत अच्छे तरीके से बहुत रफ एंड टफ चल भी चलाया है, बट साथ ही साथ इसको मैंने जो नट्स एंड बोल्ट्स है इसको मैं प्रॉपर टाइट करता रहा था, तो इसलिए ये बहुत अच्छा है। पहले ही कोशिश में ये प्रॉपर टाइट हो गया, इसके अंदर कोई प्ले नहीं है। अब इसको हम फर्मली अब कर देंगे टाइट, पक्का काम कर देंगे। लो जी, डन है। सो दोस्तों यही था वो तरीका जिससे आप अपने घर पे अपनी my bike को, ठीक है, एडजस्ट कर सकते हो, उसकी जो प्ले है उसके हैंडल में आ चुकी है उसको आप दूर कर सकते हो, ठीक है। अगर आप ट्राई करते हो, ट्रायल एंड एरर भी करते हो, नहीं हो रहा ठीक, कोई बात नहीं, आप डिकैथलॉन जाइए या अपने जो नज़दीकी है, जो मैकेनिक है उसके पास जाइए, उसको करते हुए देखो, ठीक है, उससे पूछो इसको कैसे करते हैं। अगर आप, आपके पास घर पे टूल्स हैं तो आप बड़े आराम से कर सकते हो। अगर आप, आपके पास टूल्स नहीं भी हैं तो सिर्फ 32 नंबर की ज़रूरत है। जो नीचे वाला भी है ना, वो आप अपने हाथ से भी घुमा सकते हो, वो बिल्कुल भी टाइट नहीं होता है। टाइट सिर्फ ऊपर वाला लॉक नट ही रहता है, तो बड़े आराम से आप बहुत ईजिली कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। आगे भी मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस ला, लाता रहूँगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद इस वीडियो को लाइक करना मत भूल जाना। तो अगर आपके पास भी कोई ऐसी दिक्कत है आपकी my bike में आ रही है और आप चाहते हो मैं उसको बहुत सिंप्लीफाई करके बहुत ईजिली आपको बताऊं उसको कैसे आप दूर कर सकते हो या वो प्रॉब्लम क्यों आती है। अगर आप ऐसी ही और चीज़ें सीखने चाहते हो my bike के बारे में या किसी और साइकिल के बारे में, तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हो। कोई ऐसी दिक्कत है जो आपके साइकिल में आ रही है तो आप मुझको कमेंट के माध्यम से बता सकते हो। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हेल्प कर सकूं, आपको कुछ बता सकूं, कुछ आ, समझा सकूं। तो तब तक के लिए अगली वीडियो में दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।